नमस्कार, मैं हूं उपेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं Nation Bharat. लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के द्वारा लगातार पार्टी की विस्तार की जा रही है। कल से यानी पार्टी की फिर से एक बार विस्तार की गई और पार्टी के कई लोगों को अहम पद से भी नवाजा गया है, यानी बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी दी गई है। मैं आपको बता दूं कि चिराग पासवान लगातार पार्टी की जिस तरह से विस्तार कर रहे हैं, आने वाले समय में यानी अगले चुनाव में उसका परिणाम आपको दिखेगा भी। लोजपा के सबसे पुराने नेताओं में से पूर्व विधायक Anil Chaudhary और पार्टी के वफादार वीरेश्वर सिंह को राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है। वहीं अगर बात करें पूर्व सांसद Renu Kushawaha, तो Renu Kushawaha को भी कमेटी में राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है। लगातार लोजपा जिस तरह से संगठन का विस्तार कर रही है कि आने वाले अगले विधानसभा के चुनाव में उसका पूरी तरह से आपको असर दिखेगा। इसी क्रम में पार्टी के वरिष्ठ साथी मुंगेर निवासी मिथिलेश सिंह और उषा शर्मा जी राष्ट्रीय सचिव बनाकर आने वाले दिनों में साफ संकेत दिए हैं कि पार्टी में काम करने वालों और वफादारों को ही जगह दी जाएगी। चुनाव के दौरान पार्टी में आए नए नेताओं को भी अब पार्टी ने अपने काम में लगाने का क्रम शुरू कर दिया है। पूर्व विधायक रविंद्र यादव और पार्टी से प्रत्याशी रहे विजय कुमार सिंह को राष्ट्रीय कार्यकारिणी का सदस्य भी बनाया गया है। पार्टी के वफादार और तेज तरार निडर काम करने वाले पूर्व प्रधान महासचिव पद पर काम कर चुके नेता शाहनवाज कैफी को केंद्रीय संसदीय बोर्ड का सदस्य बनाकर साफ संदेश दिया है कि पार्टी में उनकी अहमियत बरकरार है और भरोसेमंद नेताओं को उचित स्थान दे रही है पार्टी। लोजपा पार्टी के द्वारा लगातार पहल की जा रही है पार्टी को मजबूत बनाने के लिए और जिस तरह से अगले जो विधानसभा का चुनाव होंगे उस चुनाव में लोजपा पार्टी का जिस तरह से विस्तार किया जा रहा है, एक मजबूती दी जा रही है, तो आने वाले समय में इसका पूरी तरह से असर दिखेगा। पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता राजेश भट्ट ने इसकी जानकारी दी कि जिस तरह से पार्टी को विस्तार किया जा रहा है कि आने वाले समय में बिहार विधानसभा विधानसभा चुनाव में उसका परिणाम बिहार में पूरी तरह से दिखेगा और देश में दिखेगा। लगातार इस पर पहल की जा रही थी, लेकिन अब पार्टी ने पार्टी का लोजपा पार्टी का विस्तार करके कई लोगों को अहम पद से भी नवाजा है।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।